हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel E S smart classes में। आज के इस वीडियो में हम क्लास सेवन की NCERT की साइंस की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए नेक्स्ट क्लास कंप्लीट करेंगे। जैसे कि आपको पता ही है कि सीटेट के फॉर्म अप्लाई होने लगे हैं, साथ ही में बिहार शिक्षक भर्ती के भी फॉर्म अप्लाई होने लगे हैं आज से। बिहार में जो न्यू शिक्षक भर्ती आई है उसका पैटर्न भी NCERT ही रहने वाला है। बीपीएससी के जो चेयरमैन हैं उन्होंने उन्होंने अपने बयान में कहा है। तो ये वीडियो बीपीएससी प्लस सीटेट दोनों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज से आपकी पर डे साइंस की दो बजे क्लास चलेगी, साथ ही में एक दिन प्रैक्टिस सेट होगा और एक दिन आपका ये थ्योरी चलेगा। स्टार्टिंग से सभी वीडियो को देखिएगा, तभी सारे पॉइंट्स आपके क्लियर होंगे। जब सिक्स सेवन एट्थ तीनों बुकें कंप्लीट हो जाएंगी आपकी, उसके बाद केवल प्रैक्टिस सेट आपके कराए जाएंगे। अभी साथ में भी हम कुछ प्रैक्टिस सेट करते चलेंगे जिससे आपके समझ में आएगा कि कैसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो जो मैं डालूँ उनका अपडेट उनको टाइम पर मिल जाए। आज का टॉपिक है अध्याय एट, पादप में जनन। इससे पहले हम सात चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं, जिसने ना देखा हो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरी प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, वहाँ से आप देख सकते हैं। क्लास सिक्स सेवन की जितने भी वीडियो मैंने डाला है वो सभी उस प्लेलिस्ट में पड़े हुए हैं, वहाँ से आप एक एक करके सभी को देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आज का अध्याय है अध्याय आठ, पादप में जनन। फर्स्ट पॉइंट है यहाँ पर, अपने वंश अथवा प्रजाति को बनाए रखने के लिए पादप और जंतुओं के लिए जनन आवश्यक है। माता पिता से संतति का जन्म जनन कहलाता है। सभी जीव जो होते हैं उनमें अपने समान जीव पैदा करने की जो क्षमता होती है वही आपका जनन कहलाता है। माता पिता से भी संतति का जन्म होता है, उनके जैसे ही किसी जीव का जन्म होता है तो वो क्या कहलाता है, वो क्रिया क्या कहलाती है, जनन कहलाती है। अब यहाँ पर पादप में जनन चैप्टर है आपका पादप में जनन, तो यहाँ पर हम पादप में जनन पढ़ेंगे। पादप में जनन की कई विधियाँ होती हैं जो यहाँ पर अलग अलग आपको बताई जाएंगी। पहले कुछ शब्द हैं यहाँ पर जो जान लीजिए, जैसे कायिक अंग। कायिक अंग होता क्या है, पादपों का है ये कायिक अंग। पादप में मूल, तना, पत्तियां होती हैं। मूल मतलब जड़ हो गया, तो जड़, तना, पत्तियां होती हैं, ये पादप के कायिक अंग होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, देखिए पुष्प पादप में जनन का कार्य करते हैं। वास्तव में पुष्प पादप के जनन अंग होते हैं। तो पुष्प क्या होते हैं, पादप में जनन अंग कौन सा होता है, याद रखिएगा पुष्प होता है। पुष्प में केवल नर जनन अंग हो सकता है अथवा मादा जनन अंग हो सकता है, या दोनों भी उसमें हो सकते हैं, ये भी पॉइंट याद रखिएगा। अगर आप लोग इसका साथ में नोट्स बनाते चलेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा। अगर नहीं बना पा रहे हैं तो इसका पीडीएफ आज से मैं पर डे टेलीग्राम ग्रुप में डालूंगी। काफ़ी पीडीएफ मैंने डाल भी रखे हैं, लेकिन आज से पर डे आपको वहाँ पर एक पीडीएफ मिलेगा, वहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, जनन दो प्रकार से होता है। एक तो लैंगिक जनन होता है, एक अलैंगिक जनन होता है। दोनों को विस्तार से आगे समझाया जाएगा। पहला हम देखेंगे अलैंगिक जनन। अलैंगिक जनन में पादप बिना बीजों के ही नए पादप उत्पन्न कर सकते हैं।
क्या होता है इसमें कि अलैंगिक जो जनन होता है उसमें पादप में बीजों की आवश्यकता नहीं होती, बिना बीजों के ही ये नए पादप उत्पन्न कर सकते हैं। अलैंगिक जनन की कुछ विधियां हैं जैसे कायिक प्रवर्धन, खंडन, मुकुलन, बीजाणु निर्माण। अब देख लेते हैं हम कायिक प्रवर्धन क्या होता है। यह एक प्रकार का अलैंगिक जनन है जिसमें पादप के मूल, जड़, तने, पत्ती अथवा कली जैसी किसी कायिक अंग द्वारा नया पादप प्राप्त किया जाता है। चूँकि जनन पादप के कायिक भागों से होता है अतः इसे कायिक प्रवर्धन कहते हैं। अब देखिए ये अलैंगिक जनन है कायिक प्रवर्धन। इसे कायिक प्रवर्धन क्यों कहते हैं? अभी मैंने ऊपर आपको बताया कि कायिक अंग कौन कौन से होते हैं, तो अब मूल, तना, पत्ती ये कायिक अंग होते हैं और इन्हीं के द्वारा जब जनन होता है तो आपका क्या कहलाता है? कायिक प्रवर्धन। और ये भी याद रखिएगा कि कायिक प्रवर्धन जो है वो कैसा जनन है? अलैंगिक जनन है। नेक्स्ट पॉइंट है पर्व संधि। पर्व संधि तने या शाखा का वह भाग होता है जहाँ से पत्ती निकलती है। जैसे कोई तना है और यहाँ से पत्ती निकल रही है तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा? ये आपका हो जाएगा पर्व संधि। शाखा के इस टुकड़े को कर्तन या कलम कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कायिक कलिकाएं। पत्तियों के कक्ष, पत्ती के पर्व संधि से जुड़ाव का बिंदु जो होता है, तो मतलब पत्ती के कक्ष में भी कलिकाएं होती हैं। वे कलिकाएं प्ररोहों के रूप में विकसित होती हैं और कायिक कोशिकाएं कहलाती हैं। यहाँ पर होगा कायिक कलिकाएं कहलाती हैं। अब जैसे यहाँ पर कह रहा है कि पत्ती के पर्व संधि, मतलब जैसे कोई पत्ती गई है तो यहाँ पर भी कुछ छोटी छोटी कलिकाएं होती हैं। इन्हीं कलिकाओं को कहते हैं कायिक को कलिकाएं। इसका देखिए कुछ आगे और दिया हुआ है कि कली में एक छोटा सा तना होता है जिसके चारों ओर अपरिपक्व पत्तियां एक दूसरे के ऊपर अध्यारोपित रहती हैं। कायिक कलिकाएं भी नए पादप को जन्म दे सकती हैं। तो याद रखिएगा कायिक कलिकाएं भी नए पादप को जन्म दे सकती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कुछ पादपों की जड़ें भी नए पादपों को जन्म दे सकती हैं, जैसे शकरकंद और डहेलिया। तो शकरकंद और डहेलिया कैसे पादप हैं कि इनकी जड़ें जड़ों से नए पादप उत्पन्न हो जाते हैं, ये इनकी जड़ों से नए पादप बन जाते हैं। नेक्स्ट है कैक्टस जैसे पादप के वे भाग जो मुख्य पादप से अलग हो जाते हैं नए पादप को जन्म देते हैं। प्रत्येक विलग्न भाग नए पादप के रूप में वृद्धि कर सकता है। तो यहाँ पर देखिए कैक्टस के बारे में बताया गया है कि कैक्टस जैसे कुछ पादप होते हैं जिनका अगर कोई भाग उस पादप से अलग हो गया तो वो भाग भी एक नया पादप बन जाता है। जैसे आपका एग्जाम्पल में हो गया कैक्टस। कैक्टस का अगर कोई भाग अलग हो गया तो वो एक नया पादप बन जाएगा। नेक्स्ट है कायिक प्रवर्धन के लाभ। कायिक प्रवर्धन से लाभ क्या क्या होते हैं? कायिक प्रवर्धन द्वारा पादप कम समय में उगाए जाते हैं। बीजों से उगाए जाने वाले पौधे की अपेक्षा कायिक प्रवर्धन द्वारा उत्पन्न पादपों में पुष्प और फल कम अवधि में ही आ जाते हैं। नए पादप जनन पादप की यथार्थ प्रतिलिपि होते हैं क्योंकि वे एक ही जनक द्वारा उत्पन्न होते हैं। मतलब कायिक प्रवर्धन द्वारा जो नए पादप बनते हैं वो क्या होते हैं कि पादप की ही प्रतिलिपि होते हैं, मतलब उनमें ज़्यादा भिन्नता नहीं होती है। क्यों? क्योंकि वे एक ही जनक द्वारा उत्पन्न होते हैं। तो ये देखिए कायिक प्रवर्धन के कुछ लाभ बताए गए हैं कि इसमें पौधे जल्दी ही उगाए जा सकते हैं, इसमें पुष्प और फल भी जल्दी ही आ जाते हैं। आगे बढ़ेंगे।
नेक्स्ट पॉइंट है यीस्ट। यीस्ट एक एकल कोशिका जीव है, इसको केवल सूक्ष्मदर्शी द्वारा ही देखा जा सकता है। यीस्ट में मुकुलन द्वारा जनन होता है। तो अब देखिए, यीस्ट मैंने एक बार और बताया था किसी क्लास में, तो वहाँ पर भी मैंने बताया था कि यीस्ट क्या है, एकल कोशिका जीव है। साथ में यहाँ पर आपको याद क्या रखना है कि यीस्ट में जनन कैसे होता है, तो इसमें जनन मुकुलन द्वारा होता है। यीस्ट कोशिका से बाहर निकलने वाला छोटे बल्ब जैसा प्रवर्ध मुकुल या कली होता कहलाता है। कभी-कभी नवीन मुकुल से नए मुकुल विकसित हो जाते हैं, जिसमें एक मुकुल श्रृंखला बन जाती है। देखिए, जैसे यहाँ पर दिखाया भी गया है कि यीस्ट में मुकुलन द्वारा जनन, सबसे पहले ये क्या है, ये एक आपकी यीस्ट कोशिका है, फिर इसमें ये एक छोटा सा देखिए विकसित हो रहा है, इसी को मुकुल या कली कहते हैं। धीरे धीरे इसी का और विकास हो जाता है, ये नवीन मुकुलन बन जाता है और अंत में क्या होता है कि ये यीस्ट से एकदम अलग बन जाता है, नया पादप बन जाता है, नया मुकुल यहाँ से विकसित हो जाता है। बढ़ेंगे, शैवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए इसमें भी ये पॉइंट कि खंडन, शैवालों में खंडन द्वारा जनन होता है। याद रखिएगा इसको कि शैवालों में जनन कैसे होता है, तो खंडन द्वारा, और यीस्टों में कैसे होता था, मुकुलन द्वारा। अब इसे आगे समझ लेते हैं। जब जल और पोषक तत्व उपलब्ध होते हैं तो शैवाल वृद्धि करते हैं और तेजी से खंडन द्वारा गुण करते हैं। शैवाल दो या अधिक खंडों में विखंडित हो जाते हैं। ये खंड अथवा टुकड़े नए जीवों में वृद्धि कर जाते हैं। यह प्रक्रम निरंतर चलता रहता है और कुछ ही समय में शैवाल एक बड़े क्षेत्र में फैल जाते हैं। जैसे ये देखिए यहाँ पर दिखाया गया है, स्पाइरोगाइरा एक शैवाल है, इसमें खंडन की विधि दिखाई गई है कि जब ये जल और पोषक तत्व तो अच्छी मात्रा में पाते हैं तब क्या होता है कि तेज़ी से वृद्धि करेंगे, और जैसे ही ये वृद्धि करेंगे तेज़ी से तो ये कई भागों में टूट जाएंगे। यहाँ पर दो ही भाग दिखाए गए हैं, ये और भी भागों में टूट सकते हैं, मतलब कई भागों में टूट सकते हैं। और जैसे ही ये टूट जाते हैं तो ये अलग अलग शैवाल बन जाते हैं। नेक्स्ट, बीजाणु। बीजाणु अलैंगिक जनन ही करते हैं। यहाँ पर ये आपको याद रखना है कि कौन कैसा जनन करता है। जैसे अभी ऊपर यीस्ट आपका हो गया मुकुलन द्वारा, शैवाल हो गया खंडन द्वारा, और बीजाणु आपके हो गए कि ये अलैंगिक जनन ही करते हैं। अनुकूल परिस्थितियों में बीजाणु अंकुरित हो जाते हैं और नए जीव में विकसित हो जाते हैं। मांस और फर्न जैसे पादप भी जनन बीजाणुओं द्वारा होता है। ये भी आपको याद रखना है कि मांस और फर में पादप में जनन कैसे होता है, तो बीजाणुओं द्वारा होता है। आगे बढ़ेंगे, लैंगिक जनन। अलैंगिक जनन में जो जो भी पॉइंट्स थे वो कंप्लीट हो गए। अब हम यहाँ से देखेंगे कि लैंगिक जनन क्या होता है। तो लैंगिक जनन में नए पादप बीजों से प्राप्त होते हैं। अलैंगिक जनन में क्या होता था, बीजों की आवश्यकता नहीं होती थी। यहाँ पर नए पादप कैसे प्राप्त होते हैं, तो बीजों से प्राप्त होते हैं। पुष्प जो होते हैं पादप के जनन अंग होते हैं। अभी ऊपर भी मैंने आपको बताया, पुंकेसर नर जननांग और स्त्री केसर मादा जनन अंग होते हैं। तो नर जनन अंग कौन सा होता है इसमें, पुंकेसर, और मादा जनन अंग स्त्री केसर, याद रखिएगा। ऐसे पुष्प जिनमें या तो केवल पुंकेसर अथवा स्त्री केसर उपस्थित होते हैं एकलिंगी पुष्प कहलाते हैं, जैसे मक्का, पपीता, ककड़ी, खीरा के पुष्प इत्यादि। जिन पुष्पों में पुंकेसर और स्त्री केसर दोनों होते हैं द्विलिंगी कहलाते हैं, जैसे सरसों, गुलाब, पिटूनिया के पुष्प इत्यादि। अभी ऊपर भी मैंने आपको बताया कि पुष्पों में जनन होता है, वो तो ठीक है, लेकिन कुछ पुष्प ऐसे होते हैं जिसमें केवल नर जनन अंग पुंकेसर होता है। कुछ पुष्प ऐसे होते हैं जिनमें केवल मादा जनन अंग स्त्री केसर होता है और कुछ पुष्प ऐसे होते हैं जिनमें दोनों ही पाए जाते हैं। तो यहाँ पर याद रखिएगा, जिनमें केवल एक पाया जाता है वो आपका एक लिंगी पुष्प और जिनमें दोनों ही पाए जाते हैं वो आपके द्विलिंगी पुष्प कहलाते हैं। उदाहरण यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मक्का, पपीता, ककड़ी, खीरा एक लिंगी पुष्प के उदाहरण है और आपके सरसों, गुलाब, पिटूनिया के पुष्प द्विलिंगी पुष्प के उदाहरण है। यहाँ पर देखिए सरसों एग्जाम में पूछा भी जा चुका है कई बार। परागकोश में परागकण होते हैं जो नर युग्मकों बन, को बनाते हैं। स्त्री केसर में वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय होते हैं। अंडाशय में एक या अधिक बीजांड होते हैं। आगे चित्र भी दिखाया मैंने आपको, वहाँ से आपको अच्छे से समझ में आएगा। मादा युग्मक अथवा अंड का निर्माण बीजांड में होता है। लैंगिक जनन में नर और मादा युग्मकों के युग्मन से युग्मनज बनता है। मादा युग्मक अथवा जो अंड का निर्माण होता है कहाँ पर होता है? बीजांड में होता है। लैंगिक जनन जो होता है आपका, उसमें नर और मादा का जब जब युग्मक होता है तभी उसमें युग्मनज का निर्माण होता है। आगे बढ़ेंगे, ये देखिए यहाँ पर पुष्प का चित्र भी दिखाया हुआ है। परागण, पराग कणों का पराग कोश से पुष्प के वर्तिकाग्र पर स्थानांतरण परागण कहलाता है। यदि परागण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिरते हैं तो इसे स्वपरागण, जब पुष्प के परागकण उसी पादप के किसी अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिरते हैं तो इसे परपरागण कहते हैं। ये देखिए यहाँ पर दिखाया भी हुआ है कि ये जो बीच में होता है आपका, ये होता है वर्तिकाग्र होता है ये, और साथ में जो साइड साइड में है ऐसे जितने भी होते हैं आपके पराग कोश होते हैं। इन्हीं पराग कोशों से जब पर, इन्हीं पराग कोशों में छोटे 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 परागकण पाए जाते हैं और ये परागकण जब अपने ही पुष्प के, मतलब जब ये अपने ही पुष्प के वर्तिकाग्र में जाकर जाएंगे तो उसे स्वपरागण कहेंगे और जब ये दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर जाएंगे तो उसको परपरागण कहते हैं। क्लियर हो गया इतना कि जब ये जब परागकण अपने ही पुष्प के वर्तिकाग्र पर जाकर गिरते हैं तो स्वपरागण होता है और जब ये दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र में जाएंगे तो वो हो जाता है आपका परपरागण। नेक्स्ट है निषेचन। नर तथा मादा युग्मकों के युग्मन संयोग से बनी कोशिका युग्मनज कहलाती है। युग्मनज बनाने के लिए नर और मादा युग्मकों को युग्मन का प्रक्रम निषेचन कहलाता है। तो नर और मादा युग्मक का जब संयोग होता है तो उससे जो कोशिका बनती है वो युग्मनज कहलाती है आपकी। और युग्मनज के निर्माण के लिए क्या होता है कि नर और मादा युग्मकों का जब युग्मन होता है तो वही क्रिया कहलाती है निषेचन। युग्मनज भ्रूण में विकसित होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रकृति में एक ही प्रकार के पादप विभिन्न स्थानों पर उगे हुए पाए जाते हैं। ऐसे बीजों के विभिन्न स्थानों पर प्रकीर्णन के कारण होता है। प्रकृति में पादपों के फलों और बीजों का प्रकीर्णन पवन, जल और जंतुओं द्वारा होता है। अब देखिए एक ही तरह के पेड़ पौधे पादप जो होते हैं वो कई जगह मतलब पाए जाते हैं, तो ऐसा किस कारण से होता है?
बीजों के विभिन्न स्थानों पर प्रकीर्णन के कारण से। जैसे आगे मैं इसको समझाती हूँ कि जो प्रकृति में पादप होते हैं, इनमें बीजों का प्रकीर्णन होता है। कैसे प्रकीर्णन होता है? जैसे पवन द्वारा। कुछ बीज कहीं पर पड़े हुए हैं या किसी पेड़ पर लगे हुए हैं और बहुत तेज़ से हवा चली तो वो उड़ के कुछ किसी दूसरी जगह पर भी पहुँच जाकर वहाँ पर गिर गए तो वहाँ पर भी वैसे पादप उग जाएँगे। ऐसे ही जैसे जल द्वारा बहुत तेज़ से बारिश हुई, कहीं पर कोई बीज है तो वहाँ से बहकर दूसरी जगह पर पहुँच गया तो वहाँ पर भी वैसे पादप उत्पन्न हो जाएँगे। ऐसे ही जंतुओं द्वारा भी बीजों का प्रकीर्णन होता है। तो जो बीजों का प्रकीर्णन होता है, इसी के कारण जो बीज होते हैं वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर भी पहुँच जाते हैं और वहाँ उसी तरह के पादप उत्पन्न हो जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, सेहजन ड्रम, सेहजन को ड्रमस्टिक भी कहते हैं अथवा द्विफल मैपिल जैसे पादप के पंखयुक्त बीज, घासों के हल्के बीज अथवा आक, मदार के पंखयुक्त बीज और सूरजमुखी के रोमयुक्त फल पवन के साथ उड़कर सुदूर स्थानों तक चले जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए प्रकीर्णन के अलग अलग उदाहरण दिए गए हैं। नेक्स्ट पॉइंट है इसी में, कुछ बीज जल द्वारा प्रकीर्णित होते हैं। ऐसे बीजों अथवा फलों के आवरण स्पंजी अथवा तंतुमय होते हैं, जैसे नारियल। नारियल का प्रकीर्णन कैसे होता है? जल द्वारा होता है। ऐसे बीजों में क्या होता है? इनके फलों का आवरण जो होता है स्पंजी अथवा तंतुमय होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, कुछ बीज जंतुओं द्वारा प्रकीर्णित होते हैं, विशेष रूप से कंटकी कांटेदार बीज जिनमें हुक जैसी संरचनाएँ होती हैं, जिससे बीज जंतुओं के शरीर से चिपक जाते हैं और दूरस्थ स्थान तक चले जाते हैं, जैसे यूरेना और जेंथेनम। याद रखिएगा, यूरेना और जेंथेनम का प्रकीर्णन कैसे होता है? तो जंतुओं द्वारा होता है। जैसे ये देखिए यहाँ पर ये जेंथेनम दिखाया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, एरंड और बालसम के पादप के फल झटके के साथ फट जाते हैं, जिससे उनके अंदर स्थित बीज प्रकीर्णित हो जाते हैं। तो ये एरंड और बालसम किसका उदाहरण है कि झटके के साथ इनके फल फटते हैं और इनके अंदर के बीज प्रकीर्णित हो जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है ब्रायोफिलम। अपने जिस भाग द्वारा जनन करता है वह है पत्ती। याद रखिएगा कि ब्रायोफिलम में किसके द्वारा जनन होता है? तो उसकी पत्ती के द्वारा जनन होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, एग्जाम में पूछा भी जा चुका है, याद रखिएगा इसको। यहाँ से आपका अध्याय आठ पादप में जनन कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर कंप्लीट करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। Thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।